तो तुम लोग के कहने पे आज मैं आ चुका हूँ पूरे के पूरे 100 डे सर्वाइब करने वो भी एक उड़ता हुआ स्काइब लॉक के उपर ये अब तक का सबसे हार्ड चैलेंज होने वाला है मेरे लिए क्योंकि यहाँ पे रिसोर्सेस के नाम पे बस चोटे चोटे आईलेंट ही देखने को मिलते हैं और सबसे बूरा तो मुझे तब लगा जब मैं नेधर में गया एंड मुझे पता चला कि पूरा नेधर भी स्काइब लॉक ही है तो ऐसी वर्ड में आज मुझे 100 डे सर्वाइब करना है साथ में मेरे पास बहुत सारे टार्गेट होने वाले है पहले तो मुझे अपने लिए फुली इंचेंटेट नेधराइट का अर्मर बनाना है विलेजर के रहने के लिए एक बहुती बढ़िया सा ट्रेडिंग होल को बनाना है एंड में जाके हमें इनने दोनों बॉसस को हराना होगा एंड अपने लिए एक खुबसुरत सा घर भी बनाना होगा अरे रुको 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 एक चीज में पहले ही बता देता हूँ कि गाईस तुम लोग के कहने पे मैंने एक सेकंड चैनल बना लिया है जिसमें हम लोग भाई या डेली डेली बहुत ही खतरना खतरना अलग-अलग गेम खेलेंगे सच बताओं तो बहुत ज्यादा मज़ा आने वाला है तो इस चैनल का लिंक तुम लोग को कमेंट में मिल जाएगा सब लोग जाओ और फटा-फट से 100 के खराओ ओ सारी सारी अभी तक इसमें ही नहीं हो पाया है अरे ऐसा मत करो यार सबस्क्राइब करो सब लोग एक साथ ओके तो यार पहली दिन में इस्पोन हो चुगा था इस डब्बे के उपर और यहाँ पे आने के बास सबसे पहले तो मैं थोड़े बहुत ग्रास को कलेट करता हूँ और फाइनली जाके यहाँ पे मुझे कुछ सीड भी मिल जाते हैं वैसे यार एक चीज तो मैं भूली गया कि यहाँ पे एक दान पेटी भी पड़ा हुआ है और मुझे लगा कि इसमें कुछ खाना मिलेगा पर इसमें अबे कुछ खाना तो दे देते भाई चलो कोई ना कम से कम कॉबलिष्टोन फार्म बनाने का कुछ सामान मिल जाते हैं मुझे फिर यहाँ पे एक पेड़ भी था जिसको मैंने काट लिया एंड सबसे पहले तो मैं इसका सैपलिंग ले लेता हूँ उसके बाद उन लकडियों से मैंने थोड़े बहुत वुडेंड के टूल्स बना लिये अब क्यूंकि मेरे पास कॉबलिष्टोन फार्म बनाने के सामान तो थे इसलिए मैं जल्दी से यहाँ पे कॉबलिष्टोन फार्म बना लेता हूँ साम होते होते अपना cobblestone farm बनके बिल्कुल ready हो जाता है जहां से मुझे मिलने वाले थे unlimited cobblestone वैसे यार थोड़े बहुत cobblestone तोड़ते तोड़ते रात कब हो गया भाई मुझे तो पता ही नी चला और रात को भाईया सोने के लिए मेरे पास कोई bad wet तो था नी इसलिए मैं लग जाता हूँ सिधे मजदूरी करने वैसे रुको रुको मजदूरी करने से पहले मेरे पास कुछ सैपलिंग भी पड़े थे जिसको मैंने साइड में प्लांट कर देता हूँ और फिर लगयाता हूँ मजदूरी में तो इस दिन भाईया मैं आराम से बैठ ke पूरी रात पत्थर टोड़ता हूँ सोरी बैटके नहीं खड़े होके और पूरी रात पत्थर टोडने के बाद तुम लोग देख सकते हो मेरे पास कुछ इतने सारे पत्थर हो पाएं पर चलो कोई ना इन पत्थर से मैंने जल्दी से स्लैब बनाया और उसके बाद मैं लगा तो अपने इस एरिया को थोड़ा सा बड़ा चुड़ा करने चलो तो प्लैटफूम तो अपना बड़ा हो चुका था पर एक चीज में भूल गया कि मेरे पास कुछे सीट भी पड़े हैं तो इसको प्लांट करने के लिए मैंने पहले तो थोड़े बहुत मिट्टियां को इकठा किया और फिर यहर पानी के साइड ब्लॉक तोड़के यहाँ पे डर्ट लगा दिये और हो की हल्प से और मैंने जल्दी से खेत को कंपलीट कर दिया और मेरे पास जितने भी सीड पड़ेते हैं उसको मैंने खेत में प्लांट कर दिया और रात को यार जॉंबियों के साथ मुझे पकड़म पकड़ाई नहीं खेलना है इसलिए मैंने एक फर्नेस बनाके थोड़े बहुत लकड़ियां को जलाया एंड वहां से मुझे चार कोल मिल जाते हैं फिर उससे टॉर्चेस बनाके मैंने अपने प्लैटफॉम में लगा दि और यहां पर आके मैंने देखा तो भाईया यहां पर तो पेड़ में चेश्ट लगा हुआ है कहीं यह कोई जादू इट्री तो नहीं है जिसमें चेश्ट उगता है यह सब सोचना बंद करो क्यूंकि जैसे मैं चेश्ट में देखा तो यहां पर मुझे बहुत सारे सैपलि चान बची तो लाखों पाए और लोट के बुद्दू घर को आए भाई ऐसा वाला सीन हो गया मेरे साथ वैसे ही ने मदुमक्यों को कौन समझाए कि बुद्दू के साथ साथ तुमको भी नहीं आना चाहिए पीछे-पीछे उसके बाद यहर मैं देखता हूँ तो सुबह तो होता नहीं है इसलिए मैं तीसरी बर पहुँच जाता हूँ उसी आइलेंड के उपर और इस बार आके भाईया मैंने कोई सेतानी नहीं किया बलकि सीधे आके भाई चुक्चाप से बहुत सारे मिटिया को इकटा कर लिया और फिर यहर मैं रात कोई निकल लेता हूँ यहां से फिर सुबे जैसे ही हो जाता है वैसी मैं दुबारा से लग जाता हूँ काफी टाइम तक पत्थर को तोड़ने क्यूंकि अब मुझे अपने प्लेटफॉम को थोड़ा सा और बड़ा करना था क्योंकि इतना चोटा सा आइलेंड होने की वज़े से मैं जादा पेड भी नहीं लगा सकता था तो लिटरली यार काफी टाइम मजदूरी करने के बाद फाइनली जाकि अपना प्लेटफॉम बनके रेडी हो जाता है इतने टाइम मजदूरी करने के बाद एक बार मेरा हंगर बार का हालत देखो पर चलो कोई ना इधर की साइड यार थोड़े बहुत फसल भी गुरू हो जाते हैं जिसको मैंने जल्दी से तोड लिया अरे यार एक और फसल गुरू हो जाता तो क्या हो जाता भाई तो अभी यार चाहि कुछ भी हो जाए मुझे जल्दी से कुछ खाने पीने का जुगार करना पड़ेगा पर यार कहां से करूं भाई वैसे इदर कुछ आइलेंड भी थे पर मुझे नहीं लगता वहाँ पे जाने से कुछ फाइदा होगा हमें और अगर ऐसा ही चलता रहा तो मुझे तो नहीं लगता हम लो यहां पे पांच दिन भी सर्वाइब कर पाएंगे तो इसलिए यार उतने टाइम से जो मैंने पत्थर को माइनिंग कर रहा था उसकी हर्प से मैंने बहुत सारे स्लैब को बना लिए और फिर भाई यार मैं रात कोई लो जाता हूँ एक और प्लैटफॉम को बनाने ताकि यार वहाँ पे जैसी जोंबी स्पॉन होगा उसको मारने पे हमें खाना तो मिली जाएगा और यार प्लैटफॉम बनाते बनाते तो मेरा पूरा स्लैब ही खतम हो गया पर चलो कोई ना अभी देखते है कुछ टाइम वेट करने के बाद यहाँ पे जोंबी स्पॉन होते भी या फिर नहीं ओके तो कुछ टैम के बाद यार मैं जैसी जाता हूँ तो मैं देखता हूँ कि भाई प्लेटफॉम के उपर तो बहुत सारे मॉबी स्पॉन हो चुके हैं और भाई या एक जॉंबी को मारने पे तो मुझे गाजर भी मिल जाता है पर वो अलग बात है मिलता नहीं है चलो कोई ना यार मुझे थोड़े बहुत सड़े हुए मांस मिल जाते हैं जिसको मैं खा के अपना भोख मिटा लिया और सुबह सुबह यार में देखता हूँ तो प्लेटफॉम के उपर मुझे कुछ हड़ियां भी मिलते हैं उसके बद मैंने अपने सारे सामान को रखने के लिए दो-दो चेश्ट बनाए और जितने भी मेरे पस कुड़े कच्रे सामान थे उसको चेश्ट में डाल दिया फिर यार मैंने थोड़े बहुत पेड काटे एंड उसका स्लैब बना के मैंने अपने प्लैटफों में लगा दिया जिससे यहार अपना पूरा का पूरा प्लैटफों में फिल हो जाता है अब यार प्लैटफों बड़ा होने की वज़ा से अब यहाँ पे ज़्यादा मॉब इस्पॉन हो सकते हैं लेकिन यार मॉब तो रात कोई स्पॉन होता है दीन को भाई मैं क्या करूँ इस लिए यार मैंने सोचा दूसरे आइलेंड में जाने का तो फिर यार मैं फटाफट से स्लैब लगा के पहुँच जाता हूँ एक दूसरे आइलेंड में अब यहाँ पे तो यार पहले मुझे कुछ खजूर मिलते हैं जिसका पता नहीं क्या काम है और यार एक चीच तो मुझे समझ में नहीं आया कि भाई इस चेश्ट में इतने सारे कुड़े कजिरे किसने डाले चलो कोई बात नहीं इस मिट्टी कोई लेके चलते हैं तो यहाँ पे जितने भी मिट्टियां था इसको मैंने कलेट कर लिया लेकिन एक सेगंड यह क्या है अबे यार इस आयलेंड में मुझे टटी के अलाव और कुछ नहीं मिला इसलिए मैं दोबारा से वापिस आ जाता हूँ उसके बाद यार देखते देखते रात हो जाता है और प्लैटफॉम के उपर में साफी सारे मॉब आ जाते है और साथ मेर मेरे पिछे तो कुछ मकडियां भी पढ़ जाता है जिसको मैं लावा से जला-जला के मारता हूँ इसको मारने पर मुझे श्ट्रिंग मिल रहे थे इसका मतलब था कि मैं इससे बेड बना सकता था तो मैंने यार लगे हाथ दो-चार और मकडियों को मारता हूँ पर फिर भी यार मेरे पास सिरी पे एकी उल का इस्ट्रिंग हुआ था उसके बाद यार मैं अचानक से देखता हूँ तो प्लेटफॉम के उपर एक जॉंबी ब्लेजर रिस्पॉन हो चुका था और भाईया मेरा नसीब के बारे में तुमको तो पता ही होगा चलो कोई बात नहीं ये सब तो होता रहता है उसके बाद यार प्लेटफॉम से जो मुझे हड़िया मिला उसका मैंने बोनमिल बनाया और जल्दी से अपने फसल को ग्रो कर दिया और अब क्योंकि येर दोबारा से दीन हो चुका था और दीन को करने के लिए मेरे पास यादा कुछ काम तो रहता नहीं है इसलिए मैं पत्थर तोड़ने लग जाता हूँ और पूरा दीन तो येर मैंने पत्थर तोड़ते तोड़ते निकाल दिया पर जैसी रात हो जाता है वैसे येर मेरे उपर चमगादर ने हमला कर दिया वो ताच्छा हुआ ये अपना रिष्टिदार को लेके नहीं आया था इस वज़े से ये मारा जाता है उसके बाद येर दूसरी बार में जैसी जाता हूँ जॉंबियों को मारने तब मैं देखता हूँ कि भाई दोबारा से एक और जॉंबी ब्लेजर रिस्पोन हो चुका है लेकिन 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 मेरा नसीब के बारे में तुमको पताई होगा अबे नसीब या तेल लेने हर बार नसीब थोड़ी गदारी करेगा तो इस बार यार जैसे तैसे करके मैं छुप जाता हूँ और छुप के यार मैंने जल्दी से एक बोट बना लेता हूँ और फिर यार ये अपने साथ में जो रिष्टेदार लेके आया था उसको मैंने टपका दिया और इसको आके बिठा दिया बोट में और दिन होते ही यह धूप में यह जलने ना लगे इसलिए मैंने इसके लिए एक छोटा सा घर भी बना दिया फिर यह सुबह होते ही पहले मैंने फ्लेटफूम के उपर बहुत सारे टॉर्चेस लगा दिये क्यूंकि यहाँ पे मुझे जॉंपी को बिलकुल भी स्पौण ही करवाना है क्यूंकि अब यहाँ मेरा next प्लान था यहाँ एक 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 स्विफाम बनाने का लेकिन यह एक्सविफाम को बनाने के लिए पहले तो मुझे काफी सारा लखड़िया चाहिए तो मैंने उसके लिए यार काफी सारे पेड़ भी काटे एंड लगे हाथ यार पत्थर भी चाहिए था इसलिए मैंने काफी टेम तक पत्थर की भी माइनिंग करता हूँ अब बस मुझे एक्स पिफ हम बनाने के लिए अल्लिमेटेड वाटर सोर्स चाहिए तो इसके लिए भाईया मैंने बोनमील का यूज़ करके अल्लिमेटेड वाटर सोर्स भी बना लिया तो चलो अब तो अपने पास सब कुछ समान आ चुका है तो जल्दी से मैं लग जाता हूँ काम में और यार इन सेतानी पक्षियों ने तो भाई मेरा जीना हराम करके रखाए इसके लिए यार मुझे जल्दी से बैट का इंतिजाम करना पड़ेगा तो फाइनली यार जैसे तैसे करके ना अपना एक्सपी फार्म बनके बिल्कुल रेड़ी हो जाता है और इस वर्ल्ड में यार कुछ भी ना होने की वज़ए से ये एक्सपी फार्म बहुत ही तगड़ा तरीके से काम कर रहा था और अब यार इस एक्सपी फार्म से मुझे खाना तो मिलने ही वाला था साथ मेर मुझे श्ट्रिंग के साथ साथ हड़ी भी मिल रहा था उसके बद मैंने सोचा यार अब मेरे पास करने के लिए कुछ काम तो है नहीं इसलिए मैं जॉंबी मारने लगा पर यार अच्छानक से भाई मेरे साथ नहीं एक जॉंबी बिलेजर आ जाता है फिर क्या उपर जाके मैंने एक्सपी फार्म को ब्लॉक करता हूँ अच्छ प्लान था नेदर में जाने का क्योंकि यह तुम लोग को पता हूँ गाँ नेदर में लोग को बहुत सारा ग्रैवल मिलता है इंड उससे अम लोग मिट्टी बना सकते हैं और वैसे भी यर कब से मेरा खेत भी बहुत जादा छोटा है और उसको मैं बढ़ा भी नहीं कर सकता फिकोज मेरे पास कोई मिट्टी भी नहीं है लेकिन यर मैं नेदर में जाओं तो जाओं कैसे मेरे पास तो obsidians नहीं है तो फटाफट से यर में सलेब लगा के जाने लग जाता हूं उस वाले आइलेंड में यहां पे पहुंचने के बाद यर में जैसी चेश्ट में देखता हूं फाइनली यार ये देख के मुझे बहुत ज्यादा खुसी मिलता है भाई साथ में मुझे इतने सारे और भी चीज़ें मिल जाता है फिर सारे सामान को खाली करने के बाद मैं इस कैक्टस यानि काटे को भी ले लेता हूं और निकल लेता हूं यहां से तो अब क्यूंकि मेरे पास उपसेडियंस तो आ चुगा था इसलिए मैं लग जाता हूं एक दूसरा प्लैट्फॉम बनाने हैं जहां पे हम लोग नेधर पोटल बनाने वाले हैं तो इस टेम के बाद अपना प्लैट्फॉम रेडी हो जाता है और मैं लग जाता हूं यहां पे नेधर पोटल बनाने पोटल बन जाने के बाद यार मुझे लावा से ही पोटल को एक्टिवेट करना पड़ेगा विकॉज यार मेरे पास और कुछ दूसरा सामान भी नहीं है तो सब कुछ जुगार बिठाने के बाद अब मैं लग जाता हूँ वेट करने और देखते हैं यार कब तक अपना पोटल एक्टिवेट होता है कुछ टेम वेट करने के बाद अपना पोटल एक्टिवेट नहीं होता है चलो फाइनली यार इस बार कुछ ज्यादा ही टाइम हो चुका है and finally जाकि अपना portal activate नहीं हुआ है अरे रोको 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 इस बार बिल्कुल भी मजाक ने finally यार इसी के साथ अपना portal activate हो चुका था तो सब कुछ समद रेडी करने के बाद मैं निकल लेता हूँ नेदर में अपना spawn देखने कि आखिर कर अपना spawn कहाँ पे मिलता है पर वहिया यहाँ पे आने के बाद मुझे पता चलता है कि पूरा नेदर भी sky block ही है यहाँ पी मेरा spawn तो हवा में हुआ था पर यहर मेरे side side में दो और island थे जहाँ पे एक दान पेटी भी पड़ा हुआ था उसके अलावा यहर मेरे पास भी एक दान पेटी पड़ा हुआ था जिसमें से भाई यह क्या है अबे यह क्या है पूरा का पूरा portal ही चेस्ट में डाल दिया पर चलो मेरा क्या इसको उठा लेते हैं तो कुछ टैम सोचने के बाद मुझे कुछ नहीं पता चलता है तो अभी देखा जाए यार तो मेरे पस तरी पे एक ही रास्ता है वो है भाई नेदर में जाके हम लोग को एक gold farm बनाना होगा और वहां से जितने भी हमें gold मिलेगा पिगलिन के साथ ट्रेड करके हम लोग ग्रेवल ले सकते हैं और उससे हम लोग मिटी तो बनाई सकते थे तो इसलिए यार gold farm बनाने के लिए मुझे काफी सारे पत्थर की जरुरत पड़ने वाला था तो यार मैंने काफी टैम तक मजदूरी किया और कुछ दिन लगातार मजदूरी करने के बाद तुम लोग देख सकते हो मेरे पास यार बहुत सारे पत्थर हो चुके थे तो इन पत्थर को लेकि यार मैं दोबारा से आ जाता हूँ नेदर में और यहां पे आने के बाद सारे पत्थर का पहले तो मैंने स्लैब बनाया और उसके बाद यार मैं जल्दी से गोल्ड फार्म के उपर काम करना चालू कर देता हूँ तो फाइनली यहर कुछ टैम मैजदूरी के बाद अपना गोल्ड फार्म बन के बिल्गूल रेडी हो चुका था और इसका अगर तुम लोग को सिंपल सा फंडा बताओं तो यहां पे आने के बाद हमें बस एक जॉंबी पिगलिन को मारना है और उसके बाद तो यह बहुत जादा रिस्की वाला काम था और उपर से मेरे पास कोई आर्मर भी नहीं था पर क्या करें इसके आलावा कोई दूसरा उपाय भी तो नहीं था उसके बाद यहर मैं नीचे जाके काफी टैम तक पिगलिन को मारता हूँ और लिटरली यहाँ से मुझे बहुत सारे सामान मिल रहते एंड साथ में भाई एक्सपी का तो बात ही मत पूछो फिर यह सारे सामान को इकटा करने के लिए मैंने यहाँ पे एक चोटा मोटा स्टोरेज रूम भी बना दिया पर इसको यहाँ बिठाने के लिए मेरे पास बॉट तो नहीं था एंड साथ में लकडियां भी खतम हो चुगा था तो मुझे दोबारा से ओवर वर्ल्ड से लाना पड़ा और कुछ दिनों तक लगतार मजदूरी करने के बाद तुम लोग देख सकते हो मेरे पास यहाँ काफी सारे गोल्ड तो होई चुके थे फिर मैं बहुत सारे गोल्ड को एकठा करके काफी सारे गोल्ड की इंगट बनाता हूँ और उसके बद मैं लग जाता हूँ इन पिगलिन के साथ ट्रेडिंग करने और लेटरली यार दो इस्टेक गोल्ड को लुटाने के बाद तुम लोग देख सकते हो मेरे पास कुछ इतने ही सारे सामान हो पाए है पर चलो कोई ना मुझे यार ठिक ठाक से ग्रेवल मील जाते हैं जिसको लेके यार मैं यहाँ से निकल लेता हूँ फिर घर पहुचके यार मिट्टी और ग्रेवल की हल्फ से मैं क्रोश डट बनाता हूँ और उसको तो मैं नॉर्मल डट तो बनाई सकता था तो ऐसा ही करके यार मैंने पहले तो काफी सारा मिट्टी को इकाठा किया और जैसे मेरे पाद बहुत सारे मिट्टी हो गए मैं जल्दी से खेत के उपर काम करना चालू कर देता हूँ तो फाइनली यार कुछ टैम मजदूरी के बाद अपना खेत बन के बिल्कुल रेडी हो जाता है साथ में यहार यहां पे जितने भी फसल थे उसको मैंने हर्वेस्ट करके खेत में प्लांट कर दिया और खाने के लिए मैंने थोड़े से आलू भी पका लिए भाई क्या बता पर यार मैं जैसी नेदर में जाता हूं पता नहीं यार फॉर्ट्रेस यहां पे कहां पे मिलेगा आई थिंग मुझे यार स्लैब लगा लगा कि बहुत जादा दूर जाना पड़ेगा क्यूंकि यार अगल बगल मुझे कोई फॉर्ट्रेस दिखाई नहीं दे रहा लेकिन उधर जाने से पहले मैं सोचता हूं कि यार कूणी सामने वाले आईलेंड में चलते हैं क२गी वहां पे छेष्ट भी था क्या पता उधर कुछ काम का सवान मिल जाए और लेट लगा एसा ही होता है क्यूंकि यार यहाँ पे मुझे एक डाइमट भी मिल जाता है साथ मेर इ इस एक Redstone के चकर में पता नहीं मैंने कितने घंटे जॉंबियों को मार लिया पर चलो कोई ना Redstone तो आचुका था मेरे पास एंड अभी यार मुझे Golden Apple भी बनाना पड़ेगा क्या मतलब भाई Gold के लिए मुझे दोबारा से मजदूरी करना पड़ेगा नेदर में जाके चलो कोई बात नहीं इतना समन तो इकठा करी लिया तो ये Gold क्या चीज है तो Finally यार जैसे तैसे करके मैंने Poston of Weakness बना लिया साथ में दो Golden Apple को भी बना लिया अब बारीत भाई या उन Zombie Villager को ठीक करने की लेकिन एक सेकेंड यार मेरे पास तो एक Poston of Weakness बच जाता है इसका क्या करूँ तो अभी देखा जा यार तो मैंने इन Zombie Villager का Treatment तो कर दिया है अब पता ने यार इसको ठीक होने में कितना टाइम लगेगा तो जब तक यार ये लोग ठीक होते हैं तब तक मैं क्या करता हूँ मैं लग जाता हूँ एक कर दूसरा प्लैटफॉम बनाने जहाँ पर हम लोग सिरी पेड को लगाएंगे फिर देखते ही देखते हैं अपना प्लैटफॉम बनके रेड़ी हो चुका था और मेरे पास कुछ सैपलिंग भी पड़े थे जिसको मैंने यहाँ पर प्लांड किया और इतने टाइम मजदूरी करने के बाद तुम लोग देख सकते हो अपना जॉम्बी बिलेजर भी बिल्कुर नॉर्मल बिलेजर बन चुका था क्या मतलब यार अभी इन लोग के रहने के लिए भी मुझे एक घर बनाना पड़ेगा अरे यार यही तो बुरा लगता है मेरे खुद के रहने के लिए घर नहीं है और इने बंदरों को घर चाहिए भाई रहने के लिए तो अब भाया ट्रेडिंग हॉल को बनाने के लिए मुझे तो काफी सारे बोल मिल चाहिए जिसके लिए मैंने काफी टाइम तक इने जॉंबियों को पेला और बातरी पेड़ काटने की तो उसके लिए भी मैंने काफी टाइम तक मैजदूरी किया फिर सब कुछ सामान रेडि करने के बाद मैं जल्दी से ला जाता हूँ ट्रेडिंग हॉल को बनाने भाई सहाब मैं क्या बताँ यार पहली बार मैंने ऐसा ट्रेडिंग हॉल बनाया पता नहीं यार कैसे बना दिया और अंदर से भाई मैं क्या बताओं बिल्कुल अमीरों वाली फिलिंग हो रही थी मुझे उसके बाद गाईज मेरे पाद जितने भी बैड पड़े थे उसको मैंने यहाँ पे लगा दिया और बातरी यहर इन विल्लेजर को इस वाले घर में लाने की तो उसको मैं आराम से बॉट में बिठा के लेके आ जाता हूं करने और कुछ टाइम के बाद भाईया मैंने कुछ ऐसा डेकोरेशन कर दिया था पर यार इसको छोड़ो मैं जैसे यार जाता हूं ट्रेडिंग हौल के अंदर तो मैं देखता हूं कि बाहर तो भाईया एक गोलम चाचा भी स्पॉन हो चुका है और अब तो एक बात पकी है कि अब साइस से हमें आईरन का कोई दिकत नहीं होने वाला था उसके बाद यार ट्रेडिंग हौल के अंदर मैं देखता हूं तो यहां पर थोड़े बहुत जनसंकियां तो हो चुका था पर पता नहीं यार मेरे पास पांच बिलेजर हो चुके थे पर पता नहीं एक मर गया य कोन बनाना चालू कर देता हूं मेरे यहर कुछ टाइम के बाद मैंने सारे के सारे बंदे को जौब भी दे दिया अब भार ही है बस इनों के सार ट्रेडिंग करने की वैसे एक बार तुम लों को मैं दिखा देता हूं कि कौन बंदा क्या देगा तो पहले यहर मैंने दो ताकि यह हमें स्टिक्स के बदले emerald दे और एक बंदे को तो मुझे किसान बनाना ही पड़ा ताकि मैं इससे आलो और गाजर के बदले emerald ले सकूं अब लाश्ट वाले बंदे को भईया मैं बनाता हूं armorer जिससे यह हमें diamond का armor दे सके इसको max level करने पे तो सारे बंदे का जॉब देना तो हो चुका था बस मुझे चाहिए बहुत सारे इस्टीक्स जिसकी मदद से मैं काफी सारे एमरेल्ड ले सकूँ तो बहुत सारे इस्टीक्स का जुगार करने के लिए मैं लिटरली लग जाता हूँ मजदूरी करने और काफी टाइम तक भाई मैं बहुत सारे पेड को उगाता हूँ और भाई बहुत टाइम मजदूरी करने के बाद तुम लोग देख सेकते हो मेरे पास लिटरली बहुत सारा वूड हो चुका था तो फटाफाट से इन वूड से मैंने स्टीक्स बनाया और उसके बाद मैं लग जाता हूँ इन विलेजर के साथ ट्रेडिंग करने दो तीन दिनों तक लगातार ट्रेडिंग करने के बाद मेरे पास अलमोश्ट तीन स्टेक एमराल्ड होने ही वाले थे और इतने एमराल्ड भाईया मेरे लिए इनाफ हो का डाइमंड का आर्मर खरीदने के लिए तो जल्दी से मैं लग जाता हूँ इसको भी मैक्स करने फिर कुछ टैम के बाद यार ये मुझे जूता के साथ साथ चटी भी दे दिया वो भी स्रीप एक एमराल्ड के बदले और भाईया इसको पूरा का पूरा मैक्स लेवल करने पर तुम लोग देख सकते हो इसने मुझे यार बाकी का आर्मर भी दे देता है लेकिन स्रीप एक पूरा के बाद ले भाई साथ बंदर हो तो ऐसा यार तो अब बस मेरे पाई डायमंड का आर्मर आ चुका था बस मुझे टूल्स चाहिए तो इसके लिए मैने एक और बंदे को टूल्समित बनाया फिर भाईया मुझे इसको भी मैक्स करना पड़ा एंड ये मुझे एक्स क कार्मर आ चुका था और अब तो यार उस काले कवे को मेरे हाथों से कोई नहीं बचा सकता तो अब भाईया मुझे कैसी भी करके एंड में जाने का जुगार बिठाना पड़ेगा एंड तुम लोग को याद होगा मेरे पास पोटल तो पहले सी था बस मुझे इसमें लगान एंड घर आके मैंने आय ओफेंडर को क्राफ्ट कर लिया वैसे इस पोटल को बाई चांस में कहीं पे लगा दिया तो दो बारा से इसको हम लोग तोड़ नहीं पाएंगे तो इसलिए एर पोटल के लिए मैं लग जाता हूँ एक दूसरा प्लैटफॉम बनाने चलो प्लैटफॉम तो बनके रेड़ी हो गया था अब बारी था इस पोटल को बनाने का पोटल बन जाने के बाद मैं क्या करता हूँ जल्दी से इस पोटल को एक्टिवेट कर दिया लेकिन यार एंड में जाने से पहले मैं क्या करता हूँ मैंने यार थोड़े बहुत रॉकेट बना लिया ताकि मुझे जैसे इलाइटरा मिलेगा मैं आराम से उड़ के अपने घर आ सकता हूँ उसके बाद यार सब कुछ सामान रेड़ी करके मैं सीधा चलांग मार देता हूँ मौत के फूवे में चलो एंड में पहुंचने के बाद यार पहले तो मुझे सारे के सारे क्रिस्टल फोड़ ना पड़ेगा तो फटा-फट से मैं इसको फोड़ दिया और बातर यार इस काले कव्वे को उपर पहुंचाने की तो उसको तो यार मैं चुटकी में मार देता हूँ दर यहां से यार सारा का सारा एक्सपी कलेट करने के बाद मैं इस अंडे को भी उठा लेता हूँ पर रुको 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 जैसी मैं अर अपना इन्वेंटरी में देखता हूँ तो यहाँ प्यार अच्छाना से एक इंचेंटेट गोल्डन एपल मिल जाता है और मुझे नहीं पता भईया यह आया तो आया कहाँ से सायद से काले कवे को मारा तब मिला होगा तो अंडा वंडा उठाने के बाद यार मैं जाता हूँ आग किरकर मुझे एक एंड सिटी दिखाई देने लग जाता है और हर बार की तरह इस बार भी मैं आराम से उपर की साइड आ जाता हूँ जो भी मार खाते खाते उपर आगे यहर मैंने काफी टैम तक बहुत सारे चेश्ट को लूटे जिसमें से उतने खास सामान तो मिले नहीं पर अचानक से यहर क्या हो जाता है अब टईम आ चुका है अपने सारे के सारे डायमड के आर्मर को नेदराइट में कनवर्ट चरने का तो इसलिए मैं खाना पिना रेडि करके चला जाता हूँ नेदर में फिर नेदर में के गाईज मैं चारो तरफ उड़ उड़ के देखने लगा कि कहीं मेरे अगल बगल कोई बैस्चन तो नहीं है पर यहर उड़ते उड़ते मेरा पंक भी दर्द कर रहा था पर अभी तक मुझे कोई भी बैस्चन वगरा कुछ भी नहीं दिखाई दिया पर अचानक से यहर मुझे फाइनली तीन-तीन बैस्चन नहीं बलकि तीन-तीन भूतिया दिखाई दिया उसके बद गैस बैस्चन के तालस में मैं थोड़ा सा और दूर जाता हूँ और आखीर करियर यहां पर मुझे एक बैस्चन दिखाई दे देता है अरे यार पर इधर भी यह भूतिया कहां से आगया एक तो भाई इसका आवाज मेरे कानों में इतना चुपता है कि मैं तुम लोग को बता भी ने सकता पर चलो कोई ना जैसे तैसे करके यहर मैं बैस्चन के अंदर आया और यहां पर आने के बाद मैं काफी सारे इने सुवरों को मारता हूँ और सच बता हूँ तो यहां पर मुझे एक भी नेदर रैट का कुछ भी समान नहीं मिला तो इसलिए मैं इस बैस्चन के मेन वाले चेस्ट में आ जाता हूँ और पहले तो यहां पर चारुतरब में ब्लोक लगा दिया ताकि कोई धका मार के मुझे लावा में न गिरा दे अबे यार कोई इन बच्चों को समझाओ कि अपना लेवल बढ़ा के आए लेवल सबके निकले है चलो यह सब चड़ो उसके बाद यहर मैं सीधा जाता हूँ चेस्ट को चेकाउट करने और यहां पर जो चीज मुझे मिलता है अबे यह क्या देख रहा हूँ एक बैस्चन में इतने सारे सामान कहां से मिलने लगे भाई वैसे पहली बार तो देखने में मुझे लगा कोई यह सपना होगा लेकिन यह सपना नहीं बलकि अपना था तो जल्दी से मैं इसको उठा लेता हूँ और फिर यहां के मैंने सारे के सारे गोल्ड को भी कलेट कर लिया क्योंकि आगे चलके बीकन बनाने में अपना काम आएगा उसके बाद सब कुछ सामान लेने के बाद में धका मुकी करके यहां से भाग लेता हूँ फिर घर पहुचके यहर मैं जल्दी से लग जाता हूँ अपने सारे के सारे डाइमंड के आर्मर को निदराइट में कनवर्ट करने है लेकिन एक सेगेंड यह क्या इस बार साउंड नहीं आया चलो छोडो वैसे यहर मेरे पास एक ट्रीम भी पढ़ा था जिसको मैंने अपने चेस्ट प्लेट में लगाया चलो तो आप देखा जाए भाईया तो अपना सारे का सारे डाइमंड का आर्मर मेंने निदराइट में तो कनवर्ट कर लिया तो अब अपना जो नेक्स टार्गेट होने वाला था वो था वीदर को डिफीट करने का पर उससे पहले यार तुम लोग मेरा प्लैटफूम देखो अभी भी यार उतना खास देखने में लग नी रहा इसलिए मैं सोचता हूँ पहले एक काम करते हैं पहले सारे प्लैटफूम को ही डेकोरेट कर देते हैं तो लग जाता हूँ मैं फिर मज़दूरी करने चलो मजदूरी हुआ समापत एंड अब तुम लोग देख सकते हो अपना प्लेटफोर्म यार देखने में क्या जबर ज़स्त लग रहा है वैसे एक बर मुझे एंड में भी जाना पड़ा था वो भी इस एंड स्टोन के लिए उसके बाद यहर मैं दोबारा से निकल जाता हूँ नेदर की और क्यूंकि अब मुझे नेदर में जाके एक फोट्रेस को ढूरना पड़ेगा पर भाईया मुझे तो नहीं लगता बिल्कुल भी हम लोग को फोट्रेस मिलने वाला है क्यूंकि यहर हम लोगों ने चारू तरफ उड़ूर की देखी लिया है वो ता अच्छा हुआ भाईया कि मैं ज्यादा दूर नहीं गया नहीं तो वहाँ से लोट के भी नहीं आ पाता यह सब होने के बाद गैज मुझे नहीं लगा था कि मैं फोट्रेस को ढून भी पाऊंगा इसलिए यहर मैं आता हूं दोबारा से अपने ओवर वर्ल्ड में और यहां प्याने के बाद यहर मैं इकटा करता हूं बहुत सारे स्लैब क्यूंकि यहर अब मुझे स्लैब लगा के ढूनना पड़ेगा फोट्रेस को तो बहुत सारे स्लैब को एक अठा करने के बाद मैं दुबारा से नेदर में आके लग जाता हूँ एक फॉर्ट्रेस को ढूनने और लिटरली यार इतना जादा दूर आने के बाद भी मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है पर टेंसन लेने वाली कोई बात नहीं था क्योंकि यार मेरे पास बहुत सारे स्लैब दे तो मैं थोड़ा और आगे जाता हूँ और फाइनली यार इस बार मुझे सामने की साइड एक बहुत ही बड़ा सा फॉर्ट्रेस दिखाई भी देने लग जाता है यार पर आने के बाद यार ब्लेज ने मेरे उपर हमला कर दिया वो तो अच्छा हो मैंने इसको मार दिया नहीं तो ये मुझे नीचे भी गिरा सकता था उसके बाद मैं उड़ते हुए एंट्री मार देता हूँ फॉर्ट्रेस के अंदर तो चलो अभी यार मुझे बहुत सारे विदर सकेलेटन को मारना पड़ेगा देखते हैं यार मुझे टोटल तीन सकल कब तक मिलते हैं तो इसी के साथ यार लूटिंग 3 होने की वज़ए से मुझे एक सकल बहुत ही जल्दी मिल जाता है और यहां पे तो गैस मेरा बिल्कुल सर घुमने लगा तुम लोगी देखो मैं जैसे यार इस विदर सकेलेटन को मारता हूँ तो भाई अबे ये क्या जादू है भाई यहां से भाई मुझे डेबरीज भी मिल रहा था वो भी विदर सकेलेटन को मारने पे तो अब तो यार ये बात मुझे पता चल चुका था तो जल्दी से यार में लग जाता हूँ बहुत सारे विदर सकेलेटन को पेलने पर पता नहीं भाई यह साहिप से किसी का नजर लग जाता है मुझे सिर्फ दो ही डेबरीज मिले उसके बाद तो मुझे मिला नहीं और इसी के साथ यार मेरे पास तीन इसकल भी आ चुका था इसलिए मैं यार ना चाहके भी यहां से निकल लिया वैसे भी अपना इलाइट रबस से तूटने ही वाला था फिर जल्दी से यार घर पहुँचके मैंने अपने सारे सामान को रखा एंड उसके बाद यार मैं सीधा जाने लग जाता हूँ एंड मैं वीधर को डिफीट करने फिर एंड मैं आने के बाद यार मैं यहां पे जल्दी से वीधर को स्पॉन कर दिया अब देखते है भाई इसका फाइट तो फाइनली यार इसी के साथ मैंने वीधर को डिफीट कर दिया लेकिन यार ये क्या भाई इने काले सापो को क्या हो जाता यार और अब क्योंकि यार मेरे पास नेदर इस्टार भी आ चुका था तो जल्दी से मैं यहां से निकल लेता हूँ अपने ओवर वर्ल्ड की और वैसे भी यार मैं कब से इन विलेजर्स के घर में रह रहा था लेकिन यार घर बनाने के लिए भी मुझे काफी टेम तक लकडियां तोड़ना पड़ेगा साथ में पत्थर भी तोड़ना पड़ेगा पर एक बार यार तुम लोग मेरे टूल्स में इंचेंडमेंट देखो भाई ये बिल्कुल टटी वाले इंचेंडमेंट लगे हैं इसमें तो घर बनाने से पहले यार मैंने सोचा एक काम करते हैं अपने सारे के सारे टूल्स को इंचेंड कर लेते हैं वैसे भी यार मेरा एक बार एक्सपी भी देखो भाई हंड्रेट होने वाले थे तो इंचें टेबल सेटप कर देता हूँ, उसके बाद यार मैं जल्दी से लग जाता हूँ अपने सारे के सारे टूल्स को इंचेंट करने, साथ मैं आर्मर को भी, एंड इस वाले PKS में भाई या मुझे सील टच भी मिल जाता है, तो इसी के साथ यार मैंने सब कुछ इंचेंट कर लिया ता वो भी अच्छे से, एंड इसी बीचियर यहां पे एक ट्रेडर आता है, साला पूरा गेम खतम होने वाला है, और अब जाके यह आया है, वो भी यह टट्टी सा सामाल लेके, तो अब यूँकि मेरे पास सिली टच तो आ चुका था, इसलिए मैं नेदर में जाके यह वा लग रहा था देखने में, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो एक काम करते हैं, एक बढ़िया सा पोर्टल भी बनाई लेते हैं, तो इसलिए मैं दुबारा से मईदूरी में लग जाता हूँ, पहले तो एंड में जाके मैंने बहुत सारे उपसीडियंस को इकठा किया, और इस तो फाइनली यार अपना नेदर पोर्टल भी बनके रेडी हो जाता है, जो कि भाई वाकई में बहुत ही जादा तकड़ा लग रहाता देखने में, और नेदर पोर्टल तो गाईज मैंने इस वाले प्लैटफों में बना दिया, इसलिए मैंने सोचा अब एक काम करते हैं, को हम लोग यहाँ पर सेट अप कर देंगे, पर भाईया मेरे पास एमराट के बलोग तो दिन बद दिन कम होते जा रहे हैं, पर कर किया सकते हैं, इंचैन्मेंट भी तो करना था, तो अब यहर मेरे दिमाग में एक प्लान था, क्यों ने हम लोग पहले अपना घरी बना लेत और फिर यहर पास वाले बैस्टन में जाके मैंने काफी टेम तक मजदूरी किया, और लिटरली यार सब कुछ सावान रेडी करने के बाद मैं फटा-फट से लग जाता हूं काम में, भाई सहाब अपना आलिशान वाला मेहल बनके रेडी हो चुका था जो कि भाई देखने में क्या ही बताएं, वैसे यहर तुम लोग बताना कि तुम लोग यह घर देखने में क्यासा लग, अबेवे, उसके बाद गाईस तुम लोग देख सकते हो, मेरे पास कुछ इतने सारे एमराल्ड हो चुके थे और मैंने थोड़े बहुत और ट्रेडिंग कर लिया, और यह आसान हो पाया है इसलिए क्यूंकि मैंने और बाकि सारे बंदे को भी फ्लैचर बना दिया था, इससे मेरा काम और जाद आसान हो गया था, फिर यह मैंने सारे एमराल्ड का ब्लोक बना दिया और उसके बाद मैं लग जाता हूँ एक बिकन बनाने, तो फाइनली गाइज, अपना ये लाश्ट टार्गेट था, जो की कम्पलीट हुआ, और इसी के साथ होता है अपना 100 डे कम्पलीट, और एक बर तुम लोग सोच के देखो यार, मैंने सरीफ स्काइब लोक से स्टार्ट किया था, और तुम लोग देख सकते हो भाई, अभी अपना प्लैटफॉर्म देखने में क्या जबर जस्त लग रहा है, और एक चीज़ भाई है, सबको याद दिला देता हूँ कि सेकेंड चैनल का लिंक भी कॉमेंट में पिन मिल जाएगा, तो फटा फट से जाओ और 100 के, सोरी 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 1 के कराओ,